हे गाइस, कैसे हो आप सब? Welcome back to your very own learning point, जहां मैं आपकी होस्ट Kiara, आप ही की तरह Class 10th की एक स्टूडेंट, कोशिश करूंगी आपकी आपकी स्टडीज में हेल्प करने की। And today we are going to revise the chapter from economics, the first chapter that is development. I think ये काफ़ी इजी चैप्टर है, बस इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करनी पड़ेगी। And here I brought you my own notes जिनसे मैंने Revise किया एंड प्रोबेबली फुल मार्क्स ही स्कोर किए SST में, not in the exams but लेकिन हाँ, ये चैप्टर काफ़ी ईजी है। So let's not waste any more time and get started. So what is development? तो Development सीधी सादी बात है, जब हम बुरे से अच्छे बन जाते हैं, कोई ना कोई ऐसे चेंजेस हमें आते हैं कि कुछ अच्छा चेंज, कोई पॉजिटिव चेंज आता है। तो चेंज एक शब्द ऐसा आ रहा है ना, तो changes leading to improvement in standard of living, it can be termed as development. Development के अंदर हम जब ऑल ओवर कंट्री की बात करते हैं Development के अंडर, तो क्या होता है? सबसे पहली बात तो इनकम इंक्रीज होती है, तब हम कहेंगे कि हाँ कोई ना कोई बढ़ोतरी हुई है, कोई Development हुई है। तो यहाँ पर पर कैपिटा इनकम और नेशनल इनकम की बात की गई है, जो कि हम बाद में पढ़ेंगे वीडियो में। सेकेंड है रेज्ड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, यानी कि हमारा जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो बढ़ चुका है। पहले हम छोटे से घर में रहते थे, पर अब हमने Development की है तो अब हम एक अच्छी जगह में रह रहे हैं, एक अच्छे एरिया में रह रहे हैं। The third is reduction in poverty of country. This means country में जितनी भी गरीबी है वो हट जाए। कहीं ना कहीं गरीबी कब हटेगी? जब सबको बेसिक फैसिलिटीज अवेलेबल होंगी और इनकम बढ़ेगी। तो मेन Development का जो वो है वो एक तरह से इनकम पे ही आकर टिका है। नाउ हमने दो टर्म्स पढ़े, पर कैपिटा इनकम और नेशनल इनकम। ये क्या होते हैं ये भी देख लेते हैं। So what is per capita income? एक कंट्री की जितनी भी टोटल इनकम हो रही है, जितनी भी इनकम है, जितने भी सारे लोग हैं उनकी इनकम प्लस होगी और डिवाइड बाय पॉपुलेशन। बहुत ही ईजी है, ये एक तरह से फॉर्मूला सा बन जाएगा। The second is national income. National income क्या होती है? जितने भी हमारे थ्री सेक्टर्स हैं इकोनॉमी के, आपने पढ़े हो सेकंड चैप्टर में sectors of the Indian economy, primary sector, secondary sector and tertiary sector. उन तीनों सेक्टर में जो भी प्रोडक्शन हो रही है उसकी टोटल वैल्यू, उसकी टोटल इनकम, और जो अदर कंट्रीज से इनकम आ रही है, अदर कंट्रीज से इनकम कैसे आएगी? फॉरेन इन्वेस्टमेंट से, या फिर हम कोई चीज़ बाहर एक्सपोर्ट करेंगे आउट ऑफ कंट्री तो उससे इनकम आएगी। तो ये तीनों सेक्टर्स की इनकम और अदर कंट्रीज की इनकम मिला के बनती है नेशनल इनकम। अब Development के मेन फीचर्स क्या हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप ये नोट कर सकते हो। The first of all is that it is a process of continuous change. Development कहीं पर भी आके रुकती नहीं है। हम हमेशा देखते रहते हैं हमारे आसपास कितनी Development हो रही है। पहले जब 2000 शुरू हुए थे तो हमारे पास जो फ़ोन वाली टेक्नोलॉजी थी वो इतनी डेवलप्ड नहीं थी। उस टाइम स्मार्टफोन्स अवेलेबल नहीं हो पाते थे लोगों को इतना।
पर अब 2010 की तरफ बढ़े तो धीरे धीरे स्मार्टफोन आए। अब 2020 में और भी डेवलप्ड स्मार्टफोन्स आ गए हैं, न जाने कितने कितने क्वाड कैमराज वगैरह हैं उनमें, कितने फीचर्स हो गए हैं। तो Development कंटिन्यूअसली होती रहती है, कभी ऐसा नहीं है कि Development रुक जाए। Second is that development goals differ from person to person, यानी कि दो बंदों के जो अगर हम सपोज रैंडमली टू पीपल ले लें, ज़रूरी नहीं है कि उनके Development गोल्स सेम हों, उनके Development गोल्स डिफरेंट हो सकते हैं क्योंकि उनकी एज में डिफरेंस है, उनकी जेंडर में डिफरेंस है एंड क्या नाम है उनके बिलीफ में काफ़ी डिफरेंस है। ये हम बाद में देखेंगे कि ऐसा क्यों होता है। The third is conflicting nature of development goals. ये वाला टॉपिक आप एक बार बुक से ज़रूर पढ़ के जाना, it is very important. This means कि एक चेंज, एक ऐसा बदलाव जो कि आपके लिए अच्छा हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि वो मेरे लिए भी अच्छा हो। फॉर एग्जाम्पल, इंडस्ट्रियलिस्ट ये चाहते हैं कि डैम्स बन जाएं, एक गांव के आसपास नदी है वहाँ पे डैम बन जाए, पर लेकिन गांव के लोग तो ऐसा नहीं चाहेंगे ना, गांव के लिए तो ये बहुत हार्मफुल रहेगा। ट्राइबल पीपल होंगे सपोज, तो उनके लिए डिस्प्लेसमेंट हो जाएगी, उनको कहीं और शिफ्ट होना पड़ेगा। तो इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए Development है पर दूसरों के लिए नहीं है। ऐसे ही सपोज गवर्नमेंट एनवायरनमेंट को क्या नाम है बचाने के लिए प्लास्टिक बैन करना चाहती है, तो ये वैसे एनवायरनमेंट के लिए Development है, पर लेकिन जो फैक्ट्री वर्कर्स हैं या जो पैकेजिंग वाले लोग होते हैं उनके लिए ये एक तरह से Development नहीं है। तो Development गोल्स हमेशा कन्फ्लिक्टिंग होते हैं, यानी आपस में भिड़ते रहते हैं। Fourth is people look at a mix of goals for development. This means कि हम केवल एक ही गोल को परस्यू नहीं करते हैं, नो, हम बहुत सारे गोल्स को साथ में लेके चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मेरा गोल क्या है? गुड मार्क्स स्कोर करना। सेकंड, धीरे धीरे अपनी फाइनेंशियली स्टेबिलिटी बढ़ाना। And then the third is I want to have a good health. Another one is that I want to have a good social circle, a good friend circle. मैं रिस्पेक्ट चाहती हूँ एंड मैं वैसे भी बहुत ऐसे गोल्स होते हैं। मैं, मैं तो यहाँ पे केवल अपना एग्जाम्पल दे रही हूँ, आप खुद को लेके देखें कि आप क्या-क्या चाहते हैं। तो हमारा केवल एक ही गोल नहीं है, हम कई सारे गोल्स को लेके चलते हैं जिनको हम Development कंसिडर करते हैं। The third, the fifth one और the last one is that it leads to improvement in standards of living, यानी कि जीने की जो हमारे स्टैंडर्ड है वो अच्छा हो जाता है, वो बढ़ जाता है। So these were the main features of development. Now मतलब हमने पढ़ा कि डिफरेंट Development गोल्स होते हैं लोगों के, वो क्यों होता है? First of all is that age difference. Age में डिफरेंस आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अभी हम छोटे हैं तो हम क्या चाहेंगे कि जल्दी से जल्दी हमारी जॉब लग जाए, ये हमारा एक तरह से हमारा Development गोल होगा। पर लेकिन जो रिटायर होने वाला है वो क्या चाहेगा? वो ये चाहेगा कि मैं जल्दी से जल्दी रिटायर हो जाऊं ताकि अपनी फैमिली के साथ अच्छे से टाइम स्पेंड कर सकूं। ये केवल मेरा एग्जाम्पल है, आप और भी एग्जाम्पल्स मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।
The second is gender. इसमें एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल था बुक में कि बॉयज़ इस उम्र में, बॉयज़ मैं आप सभी को कह रही हूँ, आप लोग क्या चाहोगे, हम जल्दी से टॉल हो जाएं, हम जल्दी से मस्कुलर हो जाएं, हम दिखने में अच्छे लगें। एंड द अगर हम लड़कियों की बात करें, मैं भी एक लड़की हूँ, and the girls who are watching this video, most of the time लड़कियां क्या चाहेंगी कि हमें बॉयज़ की तरह ही इक्वल राइट्स मिले, कहीं ना कहीं हमें बाहर जाएं तो हमें हमारे पेरेंट्स ज़्यादा ना टोकें। The next one is that हम स्लिम हो जाएं, बिल्कुल हमारी फिगर अच्छी हो, हम सुंदर दिखें। सो जेंडर के कारण भी Development गोल्स में डिफरेंस आ जाता है। The third one is living standards में, जिसकी जैसी लाइफ कंडीशन होगी वो वैसा ही Development गोल अपने लिए चाहेगा। फॉर एग्जाम्पल कोई लैंडलेस लेबर, लैंडलेस रूरल लेबरर है तो वो क्या चाहेगा कि उसकी अच्छे से कोई जॉब सिक्योरिटी वाली जॉब लग जाए। पर लेकिन अगर कोई अच्छा फार्मर है वो क्या चाहेगा कि वो क्या नाम है और इनकम उसको आ जाए, उसके फार्म्स और बढ़ जाएं। तो ये जो लिविंग कंडीशंस होती है, लिविंग स्टैंडर्ड्स होती हैं, उनका भी काफ़ी डिफरेंस आ जाता है। The next one is education level. जो लिटरेट इंसान होगा, पढ़ा लिखा होगा, उसे पता है कि उसका क्या Development गोल है, वो उसके अकॉर्डिंग अपने आप को ढाल लेगा। बट लेकिन जो इलिटरेट इंसान होगा उसको ज़्यादा इस बारे में नहीं पता होता। फॉर एग्जाम्पल, हमारी मैम ने इसका क्या एग्जाम्पल बताया था हमें। सपोज एक लिटरेट पर्सन बीमार पड़ जाता है, वो जानता है कि उसे क्या करना है बीमारी के बाद, उसको डॉक्टर के पास जाना है, मेडिसिन लेनी है। पर लेकिन वहीं पे कोई इलिटरेट पर्सन होगा तो वो भगवान से प्रे करेगा, उसको दवाइयों की इतनी अहमियत नहीं पता होगी। वैसे तो खैर सब पता होता है लोगों को, बट एज एन एग्जाम्पल ले लो। The fifth one is beliefs and values, यानी जो हमारी जो हमारे प्रिंसिपल्स हैं, हमारी मान्यताएं हैं, हमारे सिद्धांत हैं, वो भी काफ़ी इन्फ्लुएंस करते हैं कि हमारे Development गोल्स क्या हैं। उसके बाद कई और फैक्टर्स भी हो जाते हैं, जैसे सोशल स्टेटस क्या है इंसान का, उसको कितनी एक्सपीरियंस है, उस हिसाब से उसका Development गोल डिफरेंट होगा। एंड then income कितनी है इंसान की, जिसकी लो इनकम होगी वो मॉडरेट इनकम चाहेगा, जिसकी मॉडरेट होगी वो हायर इनकम चाहेगा। तो इस तरह से डिफरेंट Development गोल्स लोगों के होते हैं इन फैक्टर्स के कारण। अब हम ये सोचते हैं, हम ज़्यादातर देखते हैं Development को इनकम से ही कंसिडर किया जाता है, पर लेकिन क्या केवल इनकम ऐसी चीज़ है जिससे कि हम एक अच्छी ज़िंदगी जी सकते हैं? देखो, कहीं ना कहीं तो ऐसी बात है कि हाँ, इनकम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बट और भी कई ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं एक अच्छी ज़िंदगी जीने के लिए। For example, you need a good health, you need a good education level, you need your family, you need a pollution free environment, you need love and respect, a good government, sense of security and equal treatment in society. Suppose आपके पास अच्छी इनकम तो हो पर लेकिन आप अंदर से खुश ना हो तो क्या फ़ायदा है। तो ऐसे ही एक अच्छी ज़िंदगी जीने के लिए हम केवल इनकम को कंसिडर नहीं कर सकते हैं, कई और ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिनको हमें ओवरऑल Development के लिए कंसिडर करना पड़ता है।
अब बारी आती है नेशनल Development की। तो नेशनल Development क्या होता है कि जितने भी लोग हैं कंट्री में उन सब की Development हो, क्योंकि वही हमारे नेशन को बना रहे हैं, तो अगर उनकी Development हो जाएगी तो नेशन की भी Development होगी। ये एक ऐसा कॉम्प्रिहेंसिव टर्म है जिसके अंदर कई बातें आती हैं। फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहले तो सिटीजन्स के स्टैंडर्ड्स इंप्रूव हों, द सेकेंड उन सब की पर कैपिटा इनकम इंक्रीज हो, थर्ड is poverty reduce हो जाए, गरीबी मिट जाए, फोर्थ is rural areas थोड़े और डेवलप हो जाएं, एंड फिफ्थ जितनी भी बेसिक सोशल एमेनिटीज़ है, फैसिलिटीज़ हैं, जैसे कि एजुकेशन, हेल्थ केयर, ये सबको अवेलेबल हो जाए। ये होती है नेशनल Development. इसके क्या क्या फीचर्स हैं? First of all, government national development के लिए हमेशा फेयर और जस्ट यूज ऑफ रिसोर्सेज करती है, यानी रिसोर्सेज को कोशिश करती है कि जितना कंजर्व हो सके उतना कंजर्व हो। The second is that national development में हर किसी की Development को गिना जाता है। It is meant for the development of a large number of people. हम जब अपने Development की बात सोचते हैं तो केवल हम अपने बारे में सोच रहे हैं, बट लेकिन नेशनल Development में सभी सिटीजन्स की Development को कंसिडर किया जाता है। The third is that social infrastructure पर कंट्रीज ज़्यादा फोकस करती हैं नेशनल Development में। दिस मीन्स सोसाइटी में कितनी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, हॉस्पिटल्स हैं, स्कूल्स हैं, बिल्डिंग्स हैं, टावर्स हैं, ये सारे अवेलेबल हैं या नहीं हैं, नेशनल Development में ये कंसिडर किया जाता है। द फोर्थ इज दैट इसका एक ये फीचर भी है कि कई लोगों की अलग-अलग थिंकिंग है, डिफरेंट नोशंस हैं रिगार्डिंग नेशनल Development, वही कन्फ्लिक्टिंग गोल्स हैं Development गोल्स। इस तरह से नेशनल Development हमने देखा कि ये क्या होती है, इसके क्या फीचर्स हैं। Next we come on the World Bank. So World Bank ये आप कह सकते हैं ये एक थोड़ा एक्स्ट्रा टॉपिक है, but yeah it is very important because ये कंपेयर करती है कंट्रीज को। ये एक ऐसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ग्लोबल इकोनॉमिक Development को प्रमोट करती है, पूरी वर्ल्ड में ऑल ओवर कंट्रीज की इकोनॉमिक Development को प्रमोट करती है through international collaborations. This means ये कई सारी कंट्रीज के साथ मिलकर काम करती है, कोलैबोरेट करती है ताकि हम Development प्रमोट कर सकें। ये जितनी भी कंट्रीज हैं उनको कंपेयर करती है, उनको रैंक करती है on the basis of their per capita income या फिर average income. Guys this is one thing to note कि per capita income is equal to average income. मैं इसमें शुरू में बहुत कंफ्यूज हुई थी, इसलिए मैंने आपको ये प्रोवाइड किया है। मैंने आपको बताया था पर कैपिटा इनकम एक फॉर्मूला की तरह है कि जितने भी लोग हैं उन सब की इनकम को डिवाइड बाय टोटल पॉपुलेशन कर देंगे तो क्या हो गया, वो एक तरह से एवरेज ही हो गया ना, तो ये एवरेज इनकम है। तो वर्ल्ड बैंक कैसे क्लासीफाई करती है कंट्रीज को, Development का कैसे मानते हैं कि कौन ज़्यादा डेवलप्ड है कौन कम डेवलप्ड है, on the basis of their income. तो थ्री कैटेगरीज बनती हैं इस तरह से कंट्रीज की on the basis of income, high income, moderate income and low income countries. इनको थोड़ा डिटेल में देखते हैं, ज़्यादा कुछ तो नहीं है बट हाँ हमें ये वैल्यूज, न्यूमेरिक वैल्यूज याद रखनी पड़ेंगी। हाई इनकम कंट्रीज कौन सी होती हैं? वो कंट्रीज जिनकी पर कैपिटा इनकम ईयरली पर कैपिटा इनकम क्या होगी? यूएस डॉलर 12056 से ज़्यादा होगी, ये याद रखना ज़रूरी है। For example Australia, Belgium, Canada, USA, ये हाई इनकम कंट्रीज हैं। आप मेरे को कमेंट सेक्शन में एग्जांपल देके बताओ कि और कौन सी कंट्री हाई इनकम कंट्री है। The second is moderate income countries, जिनकी per capita income between dollar nine fifty five to dollar one two zero five six होती है। For example Brazil, India, Russia and China, ये मॉडरेट इनकम कंट्रीज हैं। The third is low income countries, ये वो कंट्रीज हैं जिनकी डॉलर नाइन फिफ्टी फाइव भी नहीं होती पर कैपिटा इनकम, इससे भी कम होती है पर एनम यानी ईयरली। तो पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, खैर वैसे भी हम इनको गरीब देश बुलाते हैं, बट हाँ अब हमने इस चैप्टर में पढ़ा कि ये सच में ही इनकी लो इनकम है, इसीलिए ये लो इनकम कंट्रीज हैं। तो ये जो टोटल कंपैरिजन है इसको कौन पब्लिश करता है? वर्ल्ड बैंक पब्लिश करती है एनुअली, that is हर साल पब्लिश करती है by the world development report. तो वर्ल्ड Development रिपोर्ट एक ऐसी रिपोर्ट है जिसको वर्ल्ड बैंक पब्लिश करती है, जिसके अंदर इन सभी डेवलप्ड कंट्रीज की कंपैरिजन होती है on the basis of income. Now हमने देखा कि वर्ल्ड बैंक किसके बेसिस पर कंपेयर करती है देशों को? On the basis of their per capita income. पर क्या पर कैपिटा इनकम इनफ है कंपैरिजन के लिए? तो इसकी हमें यहाँ पे लिमिटेशंस दी गई है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल लिमिटेशन ये है कि it hides disparities of income. This means कि इनकम में जितने भी लोग हैं देश के, उनकी इनकम में कितना डिफरेंस है वो छुप जाता है, क्योंकि एवरेज इनकम हम काउंट करेंगे तो जैसे सपोज कुछ ऐसे लोग हैं, मोस्टली लोग ऐसे हैं जिनकी कम इनकम है, पर केवल थोड़े बहुत ऐसे लोग हैं जिनकी बहुत बहुत ज़्यादा इनकम है, तो एवरेज तो वही निकल के आएगा। देखो यहाँ अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ी हो तो एक बहुत अच्छी टेबल प्रोवाइड की है, मैं आपको यहाँ पे ये शो करती हूँ, आप इसमें देख सकते हो किस तरह से एवरेज दोनों का सेम निकलेगा, पर दोनों कंट्रीज में इनकम डिस्ट्रीब्यूशन की कितनी डिफरेंस है। आप कौन सी कंट्री में रहना चाहोगे? आप उसी कंट्री में रहना चाहोगे ना जहाँ पर सबके पास करीब करीब इक्वल इनकम हो, ताकि आपका बेटर Development हो सके। अगर सपोज आप उस दूसरी कंट्री में चले जाते हो जहाँ पे केवल एक ही इंसान की बहुत ज़्यादा इनकम है, तो क्या फ़ायदा? सपोज आप गरीब में मिल गए उनमें तो। तो इस तरह से ये क्राइटेरिया हमें पूरी तरह से नहीं बताता कि देश में कितनी गरीबी है कितनी नहीं, और जो इनकम डिफरेंस है लोगों का वो छुपा देता है। द सेकेंड, ये केवल मनी को ही इंपॉर्टेंस देता है, फाइनेंशियल फैक्टर्स को ही इंपॉर्टेंस देता है। हमने अभी अभी डिस्कस किया था, अभी अभी पढ़ा था कि केवल मनी ही नहीं चाहिए हमें, बहुत कुछ ऐसा है जो कि अब और हमें चाहिए। हमें इक्वल ट्रीटमेंट चाहिए, हमें पोल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट चाहिए, लव, रिस्पेक्ट, ये सब बहुत ज़रूरी है हमारी लाइफ के लिए। तो और एजुकेशन, हेल्थ, तो ये केवल मनी को इंपॉर्टेंस देती है, बाकी फैक्टर्स को काउंट नहीं करती। तो ये भी एक लिमिटेशन है इसकी। The third is that different countries में उनका डिफरेंट कॉस्ट ऑफ लिविंग अलग होता है। इसका एक एग्जाम्पल ये है, सपोज इंडिया में एक इंसान है वो twenty thousand dollars per month कमा रहा है, और वहीं यूएसए में एक इंसान है जो कि पर मंथ डॉलर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड कमा रहा है। तो ऑब्वियसली यूएस वाले की ज़्यादा हुई इनकम, पर लेकिन जो यूएस वाला है वो यूएस में गरीब मिलेगा और इंडिया में इंडिया वाला अमीर मिलेगा।
ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यूएस में महंगाई ज़रा ज़्यादा है। वैसे तो अब इंडिया में भी हो रही है, पर लेकिन इंडिया में इतनी महंगाई नहीं है एज़ कंपेयर टू यूएस। और वैसे भी यूएस में लोगों की डिमांड्स ज़्यादा होती हैं, उनको ज़्यादा फैसिलिटीज़ चाहिए होती है, तो मे बी इस कारण भी ऐसा हो सकता है। तो इस तरह से कंट्रीज़ को on the basis of their income compare करना इनफ नहीं है। तो अगर हम ये देख लेते हैं कि हाँ, per capita income is not enough for comparing the countries, तो आखिर किस तरह से कंपेयर करें कि कंट्रीज़ की एक थोड़ी बेटर हमें ओवरव्यू मिल जाए कि कौन ज़्यादा डेवलप्ड है कौन कम। तो अब आती है यहाँ पे बारी यूएनडीपी की। यूएनडीपी होती है यूनाइटेड नेशंस Development प्रोग्राम। इसका क्राइटेरिया है वो वर्ल्ड बैंक के क्राइटेरिया से डिफरेंट है Development को मेजर करने के लिए। जहां वर्ल्ड बैंक केवल पीसीआई यानी पर कैपिटा इनकम को ही यूज करती है Development को मेजर करने के लिए, यूएनडीपी क्या करती है, वो हेल्थ लेवल को और एजुकेशन लेवल को भी कंसिडर करती है अलॉन्ग विद पीसीआई। तो यूएनडीपी का थोड़ा सा ब्रॉडर व्यू है टुवर्ड्स Development और यूएनडीपी का थोड़ा बेटर पड़ता है। नाउ यूएनडीपी कैसे कंपेयर करती है? पर कैपिटा इनकम और हेल्थ लेवल्स और एजुकेशन लेवल। तो सब first of all per capita income यानी एवरेज इनकम, ये कैसे कैलकुलेट करती है in dollars for easy comparison. Her country का डॉलर्स में हो जाएगा तो हम इजीली कंपैरिजन कर पाएंगे। और कुछ इस तरह से ये करती है, आई एम सॉरी, यहाँ पे would W O U L D आना था, यहाँ पे ये गलती से वॉइस टाइपिंग गलत हो गई है। तो क्या होता है कि इस तरह से डॉलर्स को मॉडिफाई कर जा कर देते हैं, वो वैल्यू को मॉडिफाई कर देते हैं कि सपोज एक डॉलर है, वो एक डॉलर इंडिया में भी उतनी ही चीज़ खरीदेगा और यूएसए में भी उतनी ही चीज़ खरीदेगा। तो ये देखा जाता है और इजी कंपैरिजन इससे हो जाती है। सेकंड बात आती है हेल्थ लेवल की। हेल्थ लेवल को कैसे मेजर करते हैं? By infant mortality rate, life expectancy and BMI या फिर बॉडी मास इंडेक्स जिसे कहते हैं। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्या होती है? सपोज एक साल में हजार बच्चे पैदा हुए, तो उन हजार बच्चों में से कितने बच्चे मर गए before the age of one, यानी उनका एक साल भी कंप्लीट नहीं हुआ था पर उनकी डेथ हो गई। इसको कहते हैं इन्फेंट मोर्टेलिटी। इन्फेंट होता है बेबी, तो वो baby one year of age complete करने से पहले मर गया। तो इन थाउजेंड बच्चों में से कितने ऐसे बच्चे मरे, इस तरह से प्रोपोर्शन निकाला जाता है, तो उसको कहते हैं इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। इससे पता चलता है अगर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट ज़्यादा होगा यानी ज़्यादा बच्चे मर रहे हैं तो कंट्री की Development कम होगी। और लाइफ एक्सपेक्टेंसी, दिस मीन्स कि एक इंसान करीब कितने सालों तक जी सकता है, कितना उसका एज है वो एक्सपेक्टेड है। तो जितनी ज़्यादा लाइफ एक्सपेक्टेंसी होगी लोगों की, उतनी ज़्यादा Development होगी देश में। The third is BMI, जो कि होता है बॉडी मास इंडेक्स। ये कैलकुलेट मैंने भी किया हुआ है अपना, एंड ये केवल आज ही नहीं या टेंथ में ही नहीं, मैं नाइन्थ से ही अपना बीएमआई कैलकुलेट करके बैठी हूँ। मुझे ऐसी चीज़ों का बहुत शौक है जिनको हेल्थ कंसिडर हम कर सकते हैं।
क्या होता है कि जो इंसान है उसका केजी में वेट ले लिया जाता है और उसको डिवाइड कर देते हैं by the height in metres. Guys, आपकी हाइट क्या है मीटर्स में? मेरी हाइट है 1.63 metres, that is 163 centimetre of five, five feet four inches. ये मेरी हाइट है। आप भी अपनी हाइट ज़रूर बताना मुझे। तो इस तरह से हाइट इन मीटर्स से वेट इन केजीज को डिवाइड कर देते हैं। बीएमआई अगर 18.5 से कम हो तो इंसान मैल नरिशमेंट यानी अंडर नरिश्ड है, उसको कुपोषण है, उसको और न्यूट्रिशन चाहिए। पर अगर ज़्यादा है 25 से तो पर्सन ओवरवेट है, this means वो ओबीज है, हेल्दी नहीं है। मेरा बीएमआई परफेक्टली हेल्दी है, it is 20 may be, तो मैं परफेक्टली हेल्दी हूँ, I am not under nourished और I am not overweight. तो इस तरह से हमने देखा। आप भी अपना बीएमआई ज़रूर कैलकुलेट करो, इससे आपको थोड़ा आइडिया मिल जाएगा कि आप कितने हेल्दी और कितने नहीं। The third criteria by UNDP is education level. ये यूएनडीपी कैसे, कैसे मेजर करती है? बाय द लिटरेसी रेट और by gross enrolment ratio and net attendance ratio. Gross enrolment ratio मतलब कितने बच्चे एडमिशन ले रहे हैं स्कूल में, बाकी ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप इतना कंसिडर मत करना। लिटरेसी रेट, लिटरेसी रेट क्या होता है कि सात साल और सात साल से ऊपर की एज ग्रुप में जो लोग आ रहे हैं, बच्चे आ रहे हैं, वो लिटरेट हों, यानी कि पढ़े लिखे हों और उनको कम से कम एटलीस्ट वन एक लैंग्वेज आती हो, पढ़ना भी और लिखना भी, तो उनको लिटरेट लोगों में काउंट किया जाता है। तो इनका प्रपोर्शन निकाल लिया जाता है, वो होता है literacy rate. The second is net attendance ratio. इसके अंदर क्या होता है कि चौदह से पंद्रह साल के बच्चे जो एज ग्रुप है उसके जो जितने भी बच्चे हैं उनको डिवाइड कर दिया जाता है, उनको कंपेयर किया जाता है परसेंटेज के थ्रू जितने भी बच्चे स्कूल में आ रहे हैं। This means कि कितने बच्चों की अटेंडेंस है, कितनी नहीं है। ये I think self explanatory term है, तो ज़्यादा आप डिटेल में मत जाना, बस एक बार इसकी डेफिनेशन ज़रूर याद करके जाना। Now H D I और ह्यूमन Development इंडेक्स, ये क्या है? ये एक रिपोर्ट है जो कि यूएनडीपी को पब्लिश करती है। इसके अंदर जितने भी कंट्रीज हैं उनको according to their development rank किया जाता है and according to their performance in various parameters, यानी कई जगहों पे कई फील्ड्स में उनकी परफॉर्मेंस देखी जाती है कंट्रीज की, such as health, education and income levels. ये एच डी आई एक रिपोर्ट है। नाउ इस तरह से चैप्टर का लास्ट टॉपिक आने वाला है सस्टेनेबल Development. ये हमने I think कौन सा चैप्टर था वो, development, resources and development, I think Jio का, उसके अंदर भी पढ़ा था। ये क्या कहती है कि जो अब के समय में Development हो रही है वो बिल्कुल भी इन्वायरमेंट को हार्म ना करे और बिल्कुल भी फ्यूचर जनरेशन्स की जो ज़रूरतें हैं उनके साथ कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। ऐसा ना हो कि हम आज ही सारे रिसोर्सेज यूज़ कर लें और फ्यूचर यूज़ के लिए कुछ बचे ही नहीं। इस तरह से Development होनी चाहिए। इसके क्या क्या एडवांटेजेस हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक रिलायबल फॉर्म ऑफ Development है, इस पर हम डिपेंड हो सकते हैं क्योंकि हम एक तरह से हार्म नहीं कर रहे हैं एनवायरनमेंट को या फ्यूचर जनरेशन्स को। Second, it lays emphasis on quality life. आप जानते हो आजकल मटीरियलिज्म कितना है, लोग चाहते हैं मेरे पास ये भी हो, ये भी हो, ये भी हो, और ये बहुत गलत धारणा है। मैं भी मिनिमलिज्म को फॉलो करती हूँ। This means जितनी कम चीज़ें रखो उतना बेटर है, क्वालिटी लाइफ है।
Third is promotes effective use of resources. जब सस्टेनेबल Development हम देख के सोचते हैं तो हम रिसोर्सेज का इफेक्टिव यूज़ करते हैं, उनको ज़्यादा वेस्ट नहीं करते हैं। Fourth is it provides long term solutions, क्योंकि हम फ्यूचर जनरेशन के लिए भी सेव कर रहे हैं तो एक तरह से लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन हुआ। The fifth one is environment पर कोई बुरा असर नहीं पड़ता है। इसी के साथ हमारा चैप्टर Economics का चैप्टर वन Development खत्म हुआ। I am really happy that I was able to just record this voice over, क्योंकि at this moment I am really busy, मेरे प्री Boards हैं तो मैं नहीं कर पा रही हूँ बिल्कुल भी कोई वीडियो प्रिपेयर, और ऊपर से स्टडीज़ का बहुत स्ट्रेस है। गाइज I know आपकी भी सेम सिचुएशन होगी और इस कारण आप भी कितने स्ट्रेस्ड होगी। स्ट्रेस के कारण मैं भी वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही हूँ, तो आई एम रियली सॉरी अगर आपको लगे कि मुझे काफ़ी देर हो गई हूँ वीडियोज़ अपलोड करने में। स्टिल आई विश कि आपको ये एक्सप्लेनेशन समझ आई हो, एक क्विक रिविजन आपको मिल गया हो इस चैप्टर का। अब आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो देखने के बाद बस एनसीईआरटी रीड करनी है and I am sure you are going to attempt all the question answers from this chapter. So that's it for today guys. I will try my best to upload more, but I can't promise. Thanks for watching. Bye bye.